Hello students In this video I will explain class number 3 in computer Class name Know about Windows 7 ठीक है Windows 7 क्या है Windows 7 क्या होता है? Software है Introduction, Windows 7 is a GUI Windows 7 एक GUI है GUI की फिलफर्म होती है Graphical User Interface Waste Operating System Developed by Microsoft यह एक क्या है? Windows 7 एक Operating System है जिसे किसने Developed किया है? Microsoft एक Company है उसने Developed किया है GUI includes Windows, Buttons, Minus, Call Bar, Icons and Graphics इसके अंतरगत क्या आता है? GUI के अंतरगत इसमें Windows आते हैं, Buttons आते हैं, Minus आते हैं Scroll Bar, Icon and Graphics आता है Windows 7 has Many Functions, Windows 7 की क्या होती है? बहुत सारे Functions होती है One of the Function of Windows 7 is to Start or Restart the Computer and this Process of the Computer is Known as Booting जब आपका Computer Start होता है, तो कुछ Process होती है कुछ Time लगता है न उसको? तो उस Process को जो क्या होते हैं? Booting बोलते हैं कि जब आपका Computer Start करते हैं Restart करते हैं, तो कुछ Time लगता है आप जब Mobile को स्टार्ट करते हैं तो उस पर भी टाइम लगता है तो उस Process को हम क्या बोलते हैं? Booting बोलते हैं ठीक है? Next Topic है आपका Start Screen Windows 7 Startup Screen Sum up as Follow जब आप Windows 7 को स्टार्ट करते हैं जो स्क्रीन आती हैं उसके बारे में हम आप राइट आप को आफ्टर टर्निंग दा कम्पीटर आउन जब आप कम्पीटर आउन करते हो इस स्टार्ट बोलते हैं तो क्या होता है? Booting बोलते हैं आप कम्पीटर स्टार्ट करते हैं सबसे पहले वोपन होना कुछ टाइम लगता है प्रॉसेसिंग होती है तो उस प्रॉसेसिंग का होब वोटिंग कहते हैं तो सबसे पहले क्या होता है? Booting इस स्टार्ट होती है आप पास्वर्ड में भी आउस्ट एंड आफ्टर गिविंग दिपास्वर्ड उसके बाद क्य उता है? अगर आपने इसमें password का option दे रखआ है तो आप क्या करेंगे पास्वर्ड ऊपस्वर्ड करेंगे तब आपस्वर्ड करेंगे तब आपका ऊपन होगा अगर आपको नहीं दे रखआ है तो आपक token बोलते हैं desktop as soon in the figure विलोजी figure में आपको दिखाई दे रहा ना इस screen को हम क्या बोलते है desktop बोलते है नोइट Windows 7 was released for manufacturing on July 22 2009 Windows 7 कब इसको manufacture किया गया था July 2009 में 2009 में ठीक है 22 July 2009 में and for general retail ability on October 22 पर उसको generally जो अबलेबिल किया था सबके लिए रियल retail में अबलेबिल जो हुआ था ये आपका 22 October 2009 को हुआ था अके yay गेकयो आइक एडैंड-डैप कि अणिंश और पिचर विच्निफाई द्स चिशाज नेem ऑफ एफ्यशन एन और इस नेचर के एंज्यों में यहां पर इमेज होती है नो ठीक है यह क्या होते है आइकन्स होते हैं ठीक है जो भी एप्रिकेशन होती है वो इसमें जो भी एप्रिकेशन आप यूस करें जिसे मालेज़ आपको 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 साइकल बिनकी नहीं रहे तो आप इसको माउस के हल पर यहां पर क्लिक करके इस गेम बंबर मारियो गेट्स लोड़ी तो क्या होगा यह गेम लोड़ हो जाएगा and you can play this game और आप इस गेम को प्ले करने लोगे आपने देखा होका ना आपके जो स्मार्ट फोन आप सिर्च करते हो तो क्या होता है कि आपका जो भी गेम होता है वो start होना तोड़ होना फ्काइब इता यह बीस की एक संदाइन को मटरा इस एक स्टाइब यह स्टांट इन लाइक अर्लियर वर्जन वर्जन की तरह होता है जिसे हमारे पुराने वर्जन से भी पार्ट्स होते हैं देखर पर अपको टास्क वर्जन से आइकन इसमें नोटिफिकेशन एरिया होता है जो भी अब आपको नौटिफिकेशन एरिया में सो ओता है ट्लियू नेक्स्ट है heading taskbar, it is the horizontal bar at the bottom of desktop, यह desktop की जो bottom होता है नहीं हमारा desktop है, यह desktop का bottom है, यहाँ पे एक horizontal bar होता है, the program which you open appear in the taskbar, जो भी आप program open करते हो, वह आप तिहाई देते हैं, आपको taskbar ने, you can use the area to switch between the program if you more than one program running at a time, जब ज़्यादा program open करना चाहरे हो, तो आप क्या करोगे, उसको close करके कर दोगे, तो वह आपको कहाँ शोगा, taskbar में शोगा, फिर आप जो next program open करे हो, उसमें work करोगे, फिर आपको जो पहली फिर्स प्रोग्राम जिसमें आपको work करना था कर उसको फिर से open करना है, तो आप taskbar में जाए, तो और वहाँ पर जाकर उस प्रोग्राम को open करना, उसको click कर देजिए, तो वह आपको repeatedly open हो जाता है, ठीक है next होते है, taskbar icon, you can use this icon as an alternative method for launching the sub-window 7 program, टास्क Iconascal होते हैं जो और आपको ब्हुत्सिक C antique hypothes, तेके आपको शो हो रहे होगे इसमें, त्यापको सब्सक्राइब करते होता है, खेवर्श पक्राइब बेख्योभासिती में एक्सप्रेंट में शौता है, तैंकन करूँ Ital탕 má financesarाट होते हैं,